Hello guys, investment Gyan channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम SBI का एक मंथली इनकम प्रोवाइड कराने वाले फंड के बारे में पूरा एनालिसिस करेंगे। इस फंड के अंदर अगर आप एक मुश्त पैसा जमा करके छोड़ देते हैं तो आपका पैसा भी दोस्तों जो आपने एक मुश्त जमा किया है वो बढ़ेगा और साथ ही साथ आपको हर महीने एक फ़िक्स इनकम भी होती रहेगी। तो इस पूरे प्रोसेस को समझने के लिए वीडियो से आखिर तक जुड़े रहिए, क्योंकि कोई भी स्टेप मिस नहीं होना चाहिए। अगर आप सारे स्टेप्स को फॉलो करेंगे और एक मुश्त पैसा जमा करके इस फंड के अंदर छोड़ देते हैं तो आपको दो बेनिफिट्स एक साथ होंगे, फंड में ग्रोथ भी होगी और आपको मंथली इनकम भी होगी। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ उस फंड का नाम, जिस फंड के बारे में हम बात कर रहे हैं उसका नाम है S B I Magnum mid cap fund. ये एक डायरेक्ट ग्रोथ प्लान है। ओवरऑल इस फंड के जो रिटर्न्स हैं वो लगभग 20% के आसपास हैं। पिछले पाँच साल के इसके रिटर्न 13.03% हैं, पिछले तीन साल के इसके रिटर्न 29.26% हैं, पिछले एक साल के इसके रिटर्न 8.7% हैं और पिछले छः महीने में इसने 19.32% के रिटर्न्स प्रोवाइड कराए हैं। अब दोस्तों, जैसा इस फंड का नाम है S B I Magnum mid cap fund, तो इस फंड का जो भी पैसा इकट्ठा होता है वो इस फंड के मैनेजर उस पैसे को ज़्यादातर मिड कैप कंपनीज जो होती हैं Share Market में उनके अंदर इन्वेस्ट करते हैं और वहाँ से शानदार रिटर्न्स को मेंटेन करके रखते हैं। अब फ्रेंड्स, मान लीजिए आप एक लाख रुपए इस फंड के अंदर जमा करते हैं तो ओवरऑल जो हमने देखा है इसके रिटर्न्स 19.19% के आसपास हैं, यानी कि 20% के आसपास हैं इसके रिटर्न जो इसने ओवरऑल प्रोवाइड कराए हैं जब से ये शुरू हुआ है तब से लेकर आज तक। लेकिन जो इसके पिछले पाँच साल के रिटर्न हैं वो 13% के हैं। तो हम ये मानकर चलते हैं कि 13% के ये फंड हमें रिटर्न्स प्रोवाइड कराकर देता रहेगा आगे आने वाले टाइम में। तो 13% रिटर्न के हिसाब से अगर हम एक लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट करते हैं तो बात यह आती है कि अब हमें कितना विड्रॉवल लगाना है मंथली बेसिस पर। Mutual fund में दोस्तों तीन तरह से हम इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, या तो एसआईपी या लमसम इन्वेस्टमेंट कर दें या फिर हम एसडब्ल्यूपी यानी सिस्टमेटिक विड्रॉवल प्लान यूज़ करें। तो उसके लिए क्या करना होता है, मान लीजिए हमारे पास एक लाख रुपए हैं, हमने एक के एक लाख रुपए इस फंड के अंदर इन्वेस्ट कर दिए और हमने वहाँ पर सेलेक्ट कर लिया है एसडब्ल्यूपी यानी सिस्टमेटिक विड्रॉवल प्लान। जब हमें मंथली इनकम चाहिए होती है तो हम एसडब्ल्यूपी को सेलेक्ट करते हैं। तो एसडब्ल्यूपी हमने सेलेक्ट कर लिया। अब एक लाख रुपए का जो हमने इन्वेस्टमेंट किया है तो बात यह आती है कि हमें कितना मंथली इनकम के रूप में विड्रॉवल के रूप में लगाना है। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना चाहिए कि मैक्सिमम आप 0.8% ही अपने टोटल डिपॉजिट का विड्रॉवल लगाएंगे। यानी अगर आपने एक लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट किया है तो आप आठ सौ रुपये प्रति मंथ विड्रॉवल लगा सकते हैं। आठ सौ रुपये प्रति मंथ विड्रॉवल लगाएंगे और 13% के जो हमने मिनिमम रिटर्न्स हैं वो एक्सपेक्ट करके हम चल रहे हैं। तो अब अगर हम देखें दोस्तों पाँच साल में क्या होता है, पाँच साल में जो हमारा एक लाख रुपये है वो बढ़कर एक लाख अट्ठारह हज़ार रुपये हो जाता है और आठ सौ रुपये प्रति मंथ के हिसाब से पाँच साल में अड़तालीस हज़ार रुपये हम विड्रॉवल ले चुके होंगे, यानी कि मंथली इनकम के रूप में हमें प्राप्त हो चुके होंगे। सही है।
अब इसी पूरे प्रोसेस को मान लीजिए आप एक लाख की जगह दस लाख रुपए इन्वेस्ट कर देते हैं, तो दस लाख रुपए पर पॉइंट एट परसेंट के हिसाब से हम मंथली इनकम कितनी सेट कर सकते हैं एस डब्ल्यू पी के अंदर, आठ हज़ार रुपये। और थर्टीन परसेंट के भी ये अगर हमें रिटर्न देता रहता है तो पाँच साल तक अगर हम इस पूरे प्रोसेस को चलाते हैं तो हमारा दस लाख रुपए बढ़कर ग्यारह लाख चौरासी हज़ार रुपये हो जाएगा और टोटल विड्रोवल जो हमारा होगा वो चार लाख अस्सी हज़ार रुपये का होगा। यानी दस लाख रुपये जमा करने के बाद में हमें दो बेनिफिट्स देखने को मिले हैं। पहला, हमारे फंड में ग्रोथ हुई एक लाख चौरासी हज़ार रुपये की, और जो टोटल हमने विड्रोवल लिया है मंथली इनकम के रूप में वो हो गया चार लाख अस्सी हज़ार रुपये, जो कि बिल्कुल सेपरेट है। अब इसी तरह से मान लीजिए हम इस पूरे इन्वेस्टमेंट को 10 साल तक कंटिन्यू रखते हैं तो 10 लाख रुपए जो हमने इन्वेस्ट किया है 10 साल के अंदर 13 परसेंट एक्सपेक्टेड रिटर्न के हिसाब से वो बढ़कर हो जाएगा पंद्रह लाख तेईस हज़ार और नौ लाख साठ हज़ार रुपये का हम विड्रोवल भी ले चुके होंगे। यानी जितना पैसा हमने जमा किया है उतना हमने मंथली इनकम के रूप में वापस ले लिया है, जबकि आज भी यानी कि 10 साल बाद भी हमारा जो पैसा है वो पंद्रह लाख तेईस हज़ार रुपये हमारे पास में है। आप जब चाहें इसे एक साल के लिए चला सकते हैं, तीन साल के लिए चला सकते हैं, पाँच साल के लिए चला सकते हैं या दस साल के लिए चला सकते हैं। ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। मिनिमम आप इस पूरे प्रोसेस के लिए फाइव थाउजेंड रुपीज़ से शुरुआत कर सकते हैं और मैक्सिमम जितना आप चाहें पचास हज़ार, एक लाख, दस लाख, बीस लाख, उतना पैसा आप इन्वेस्ट करके विड्रॉवल लगा सकते हैं। इसमें दोस्तों दो तीन बातों का ध्यान रखना है। एक तो आपको mutual fund वो सेलेक्ट करना है जिसने कम से कम तेरह परसेंट पंद्रह परसेंट के रिटर्न्स ओवरऑल प्रोवाइड कराए हों। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो भी पैसा आप इन्वेस्ट करें उसका सिर्फ पॉइंट एट परसेंट ही हमें मंथली इनकम के रूप में विड्रॉवल लगाना है। यानी अगर हम एक लाख का इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आठ सौ रुपये ही हमें विड्रॉवल लगाने हैं, ताकि जो हमारा फंड है एक लाख रुपये उस पर किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम ना आए। I hope आपको ये सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे। अब बात आती है कि हम इस पूरे प्रोसेस को कैसे कर सकते हैं। इस पूरे प्रोसेस को करने के लिए आपके पास में होना चाहिए एक डीमैट अकाउंट। ये डीमैट अकाउंट ओपन करने के बाद में आप इस फंड को सेलेक्ट करें जिसको मैंने बताया है SBI Magnum mid cap fund, और उसके अंदर आप विड्रॉवल के रूप में दोस्तों लगा सकते हैं जो जो अमाउंट आप जमा करेंगे उसके अकॉर्डिंग। इसके अलावा आप अगर चाहें तो ऑफिशियल वेबसाइट से भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर आपको खुद से इन्वेस्टमेंट करना है तो डीमैट अकाउंट ओपन कर लें, नीचे मैंने लिंक दे दिया है ज़ीरोधा और Angel Broking का। अगर आपको एसआईपी करनी है या लमसम इन्वेस्टमेंट करके छोड़ना है इस फंड के अंदर तो वो भी आप कर सकते हैं। धन्यवाद।